bigg boss के प्रतिभागी जुबैर खान को शो से बाहर निकाल दिया गया। बाहर आने के बाद जुबैर खान ने सलमान खान को लेकर काफी शोर शराबा किया है। अब एक नई खबर आई है कि heena khan से लड़ाई होने के बाद vikas gupta अब शो से बाहर जाने को तैयार हैं। विकास और हिना जबकि अच्छे दोस्त बन चुके थे, लेकिन फिर भी दोनों में किसी बात को लेकर खूब लड़ाई हो गई है और विकास इतने दुखी हो गए हैं कि वह bigg boss के घर से बाहर आ गए हैं। खबर तो यह भी है कि वह bigg boss का घर फांद कर बाहर आ गए थे। इसके बाद क्रू ने जब पूरी बात समझने की कोशिश की तो उन्हें वापस से घर के अंदर भेजा गया। हालांकि यह खबर भी है कि उन्हें bigg boss के रूल तोड़ने की वजह से काल कोठरी में भेज दिया गया है। अब देखना यह है कि वह शो का हिस्सा बने रहते हैं या घर से बेघर हो जाते हैं। लेकिन अगर वह ऐसा करते हैं तो पूरी गुंजाइश है कि उन्हें इसके लिए काफी परेशानी हो सकती है, क्योंकि उन्हें पेनल्टी के रूप में अपनी प्राइज मनी का कुछ हिस्सा या अपनी फीस का कुछ हिस्सा भी भरना होगा। वहीं दूसरी तरफ जुबैर को शो से बाहर कर दिया गया है। उनका ड्रामा चल ही रहा है। उन्होंने तो यहां तक कह दिया है कि यह फेक शो है। जुबैर ने कहा कि मुझे तो पता भी नहीं है कि उन्होंने मुझे हसीना पारकर का दामाद कहकर इंट्रोड्यूस कराया था, मैं तो वहां डायरेक्टर बनकर गया था। उन्होंने यह भी कहा कि मैं विवेक ओबरॉय नहीं हूं और ना ही अरिजीत सिंह हूं जो जाकर सोशल मीडिया पर उनसे माफी मांगूंगा। उन्होंने यह भी कहा कि वह शो से बाहर किए नहीं गए हैं, बल्कि उन्होंने खुद ये घर छोड़ा है। उन्होंने कहा, सलमान ने मुझे कैमरे पर धमकी दी है कि वह मुझे bigg boss के घर में काम नहीं करने देंगे। अब आगे आगे देखना है कि इस शो में और भी क्या क्या ट्विस्ट आते जाते हैं।